नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं BUXARKHABar. 9 दिसंबर के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। हेडलाइंस के प्रायोजक हैं मुफ्ती युवाओं की पहली पसंद श्रीचंद मंदिर के ठीक सामने। NEET biology in Buxar coaching institute by Prakash sir, bypass road Baba Nagar की गली। अब नजर प्रमुख सुर्खियों पर। रात्रि बेला में संपन्न हुआ राम विवाह, आज होगा राम कलेवा। सिमरी प्रखंड में चुनाव संपन्न, पैंसठ दशमलव छह चार प्रतिशत हुआ मतदान। मनाही के बाद भी किसान जल, जला रहे हैं फसल अवशेष। कोविड को लेकर प्रशासन ने जारी की नई गाइडलाइन। मतदान के दौरान गंगौली में पुलिस की गाड़ी पर पथराव। नशा मुक्ति रथ चलाएगा जागरूकता अभियान, प्रशासन ने किया रवाना। सोनाली वर्मा बनी महिला विकास सेवा संस्थान की राष्ट्रीय अध्यक्ष। अधिवक्ता की हत्या के विरोध में प्रदर्शन। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता यमुना चौक। कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से, और सबसे पहले हम देश के प्रथम सीडीएस जनरल बिपिन रावत को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। बीते दिन बुधवार को हेलीकॉप्टर दुर्घटना में वे शहीद हो गए। उनके प्रति सभी ने श्रद्धांजलि अर्पित की है। हमारी बुलेटिन की प्रथम पहली सुर्खी 8 दिसंबर की रात्रि वेला में संपन्न हुए राम विवाह से संबंधित है। वहां भी राजेंद्र दास जी द्वारा कार्यक्रम के मध्य में 2 मिनट का मौन रखकर प्रभु नाम का संकीर्तन कर जनरल बिपिन रावत एवं उनकी पत्नी मधुलिका रावत के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित की गई। साथ ही देश के अन्य वीर जवानों को भी नमन किया गया। अब खबर की यह पहली सुर्खी, 8 दिसंबर की रात्रि वेला में बक्सर का मशहूर सीताराम विवाह महोत्सव संपन्न हो गया। आप इस दृश्य में देख पा रहे हैं नया बाजार के सीताराम विवाह आश्रम में खाकी बाबा सरकार और श्रीमन नारायण जी की यह प्रतिमाएं जो वहां विद्यमान रहती हैं, ऐसा माना जाता है। यह दोनों भी इस कार्यक्रम में शरीक होते हैं, इसीलिए उनकी यह उनकी प्रतिमा का यह विग्रह वहाँ रखा रहता है। भारतीय वेशभूषा में सजी महिलाएँ शुभ्र वस्त्र, पीले रंग, लाल रंग की साड़ियों में और पूरा विवाह मंगल गीतों के साथ गुंजायमान होता है। इस उत्सव का आनंद देखकर लोग भाव विभोर हो जाते हैं, पूरी रात लोग डटे रहते हैं। सूत्रों की माने तो यह क्रम रात्रि नौ बजे के उपरांत शुरू हुआ और प्रातः चार बजे तक चला, क्योंकि ब्रह्म वेला में ही विवाह का मुहूर्त संपन्न होता है। इस पूरे आयोजन में यहाँ लावा मिलाते राजा राम जी शादी के उपरांत दूल्हा दुल्हन एक साथ और उन्हें लावा प्रदान करते नया बाजार आश्रम के महंत राजा राम शरण जी महाराज। अभी आप वहाँ की गीतों की एक झलक सुन सकते हैं। बुलेटिन की दूसरी प्रमुख सुर्खी, बीते दिन बुधवार को सिमरी प्रखंड में चुनाव संपन्न हो गया। जिला प्रशासन के अनुसार इस प्रखंड में कुल पैंसठ दशमलव छः चार प्रतिशत लोगों ने मतदान किया है, जिसमें पुरुषों का प्रतिशत पहली दफा महिलाओं से आगे बताया गया है। इस चुनावी कवरेज को लेकर हमारे प्रतिनिधि सुमित पांडे सिमरी प्रखंड के ग्रामीण इलाकों में गए थे। इसके अलावा वरीय संवाददाता संजय उपाध्याय भी इस पूरे मामले पर नज़र बनाए हुए थे। दोपहर तक मतदान शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुआ। दोपहर बाद दो तीन जगहों पर छोटी मोटी धक्कम धुक्का एवं गंगौली में पथराव की खबर सामने आई। फिलहाल सुमित पांडे की एक रिपोर्ट।
दसवें चरण के मतदान को लेकर के सिमरी प्रखंड में आज जो है मतदान वो शुरू हो चुका है। सुबह सात बजे से आपको बताते चले कि मतदान की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और अभी बारह बजकर के तेरह मिनट हो रहे हैं और ग्यारह बजे तक का जो प्रशासनिक अपडेट आया है वहाँ पर सिमरी प्रखंड की बात कर ले तो उन्नीस दशमलव सात पाँच प्रतिशत मतदान जो है वो हो चुका है, जिसमें पुरुषों की संख्या इक्कीस दशमलव छः जीरो बताई जा रही है तथा महिलाओं की जो संख्या है वो सत्रह दशमलव नौ जीरो प्रतिशत अभी तक प्रशासनिक अपडेट बताया गया है। आपको बताते चले कि सिमरी प्रखंड में 20 पंचायतों को लेकर के आज पंचायत चुनाव के लिए मतदान संपन्न कराया जा रहा है, जहां पर कि कुल 303 बूथ बनाए गए हैं और लगभग डेढ़ लाख से ज़्यादा जो है मतदाता इस बार अपने मतदान का इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी हम मौजूद हैं सिमरी प्रखंड के एक बूथ पर, जहां पर कि आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। यहां पर इस विद्यालय पर सिमरी हाई स्कूल का विद्यालय है, जहां पर कि चार बूथ बनाए गए हैं। बूथ संख्या चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह बनाए गए हैं, जहां पर कि मतदान की प्रक्रिया अभी लगातार चल रही है। पाँच बजे तक शाम को मतदान संपन्न कराया जाएगा और अभी तक ग्यारह बजे तक का अपडेट है कि आपको उन्नीस दशमलव सात पाँच प्रतिशत अभी तक मतदान कुल कराया जा चुका है। आपको यह बता दें कि जो मतदान केंद्र है वह जो बनाए गए हैं, कुल 303 मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जहां पर कि मतदान की प्रक्रिया चल रही है। और सिमरी प्रखंड की बात कर ले तो कहीं-कहीं पर जो कुछ वैसे लोग थे जो कि गड़बड़ियां फैला रहे थे तो उनको भी हिरासत में लिया गया है, लेकिन उसकी प्रशासनिक पुष्टि अभी तक नहीं की गई है। आपको बताया चले कि लगातार जो है जिलाधिकारी अमन समीर तथा एसपी नीरज कुमार सिंह क्षेत्र का भ्रमण कर रहे हैं तथा जहां जहां गड़बड़ियां पाई जा रही है उन गड़बड़ियों को दूर किया जा रहा है। लेकिन अभी तक की जहां तक कि बारह बजे तक की रिपोर्ट बता लें तो एक तरह से यह कह लें कि जो चुनाव है वो शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न कराया जा रहा है तथा जहां पर भी गड़बड़ियां पाई जा रही है वहां अधिकारी तुरंत वहां पर पहुंच रहे हैं और तथा त्वरित कार्रवाई करते हुए मतदान को संपन्न करा रहे हैं। सहयोगी मनीष के साथ सुमित पांडे, BUXARKHABAR.
चुनावी रस्साकसी के बीच गहमागहमी का दौर चलता ही है। इसी क्रम में जिलाधिकारी अमन समीर से भी हमारे प्रतिनिधि ने बातचीत की।
मतदान चल रहा है, किसी भी तरह की कोई सूचना प्राप्त नहीं हुई है। पूरे जो हम लोगों को टीम टीम है, सेक्टर है, जोनल है, सुपर जोनल है और हम लोग भी आ, सभी बूथों का हम लोग मुआयना कर रहे हैं। किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं है।
कुछ लोगों को डिटेन किया गया था।
हाँ, वो डिटेन जो किया गया है वो चुनाव को देखते हुए आ, हम लोग हर एक जो प्रखंड में हम लोग किए हैं तो सेम तरह तरह से हम लोग सिमरी में भी कर रहे हैं।
दोपहर तक जहां मतदान शांतिपूर्ण संपन्न हुआ, वहीं दोपहर बाद गंगौली बांध पर कोरानसराय थाने की यह पुलिस वैन आप देख रहे हैं, जहां पथराव के बाद इसके शीशे टूट गए। सूचना के अनुसार पहले वहां दो पक्ष के लोग आपस में विवाद कर रहे थे, पुलिस उन्हें खदेड़ने गई। उसके बाद बार बार गहमा गहमी का नज़ारा बना रहा, पुलिस उन्हें खदेड़ती रही, लेकिन एक वक्त दोपहर दो बजे के बाद ऐसा आया जब कुछ लोग आक्रोशित हो गए और उन लोगों ने पत्थरबाजी कर दी। इस दौरान कोरान सराय थाने की गाड़ी का शीशा इसमें टूट गया। गंगौली वार्ड नंबर सात, बूथ संख्या एक सौ चौरासी का यह दृश्य है। यहीं पर यह वाकया हुआ है। हालांकि यहाँ मतदान शांतिपूर्ण संपन्न हो गया। पुलिस द्वारा चलाई गई लाठी एवं पत्थरबाजी के दौरान दो चार लोगों को हल्की फुल्की चोटें आई हैं, एक आध पुलिस के जवानों को भी चोट आई है, लेकिन इस मामले में किसी को हिरासत में लिए जाने की खबर नहीं है। बुलेटिन की चौथी सुर्खी भी आपके लिए पूर्ण नहीं है। कोविड के संभावित खतरे को देखते हुए जिला प्रशासन ने नई गाइडलाइन जारी की है, जिसमें यह कहा गया है सभी दुकानदारों को सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना होगा। दुकानों पर वही स्टाफ कार्य करेंगे जिन्होंने कोविड के दोनों टीके लगा लिए हैं। हालांकि किसी तरह का प्रतिबंध नहीं लगाया गया, लेकिन जागरूकता एवं बचाव के लिए शर्तें कड़ी कर दी गई हैं। रेस्टोरेंट में 50% लोगों को ही बैठाने की अनुमति की बात कही गई है। शादी विवाह पर जो प्रतिबंध समाप्त हो गया था, वहां जुलूस एवं डीजे बजाने पर प्रतिबंध की बात भी कही गई है। मंगलवार को ही इसके लिए जिलाधिकारी के नेतृत्व में अहम बैठक समाहरणालय में हुई थी।
बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, मनाही के बावजूद भी किसान बड़े पैमाने पर फसल का अवशेष जला रहे हैं। इस तरह के कृत्य से वातावरण को कितना नुकसान हो रहा है, किसान इससे अगर सचमुच कहा जाए तो अनजान तो जरूर है, अन्यथा जागरूकता के बावजूद इस तरह की गलत हरकत करना पर्यावरण के लिए कितना भारी एवं नुकसानदायक साबित हो रहा है, इसकी परिकल्पना जब आप करेंगे तो समझाएंगे। इससे पूरे मानव जगत को नुकसान है। धरती की उर्वरा क्षमता तो प्रभावित होती ही है, मिट्टी के मित्र कीटों की मौत भी हो जाती है। आप देख रहे हैं कितने बड़े पैमाने पर इस भूखंड में फसल जलने और जलाने का आपको नज़ारा दिख रहा होगा। काले काले धब्बे जलाए गए डंठल के निशान हैं, जिसे देखकर आप समझ सकते हैं इस पूरे इलाके में जहां। बुलेटिन की छठवीं सुर्खी है, लोग जैसा भी करें जो भी करें, लेकिन उन्हें जागरूक करने के लिए प्रशासन कोई न कोई इंतजाम जरूर करता है। शराब के प्रति जागरूकता के लिए बीते दिन बुधवार को समाहरणालय से नशा मुक्ति रथ को रवाना किया गया। यह जिले के सभी ग्यारह प्रखंडों में भ्रमण करेगा। फिलहाल इसकी शुरुआत बक्सर सदर प्रखंड के जिला मुख्यालय से सटे गांव से होना है। डीडीसी योगेश कुमार सागर ने हरी झंडी दिखाकर इसे समाहरणालय से बीते दिन बुधवार को जिले में भ्रमण के लिए रवाना किया। उन्होंने लोगों से अपील की, अगर आप शराब का सेवन करते हैं तो कृपया इसे छोड़ दें, क्योंकि यह आपको ही नहीं आपके पूरे परिवार को नुकसान पहुंचाता है। सातवीं सुर्खी है, महिला विकास सेवा संस्थान ने सोनाली वर्मा जो नागपुर की रहने वाली हैं उन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष मनोनीत किया है, जबकि मधुबाला देवी खगड़िया जो इसकी संरक्षिका हैं उनको भी यह अहम जिम्मेवारी दी गई है। इसको लेकर विकास सेवा संस्थान के शहर में स्थित कार्यालय में कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसके संयोजक गोविंद जायसवाल ने इसकी घोषणा की।
की जिला अध्यक्ष शिल्पी देवी जी, नगर अध्यक्ष रानी पासवान जी, जिला कोषाध्यक्ष किरण जायसवाल जी, नगर महासचिव ममता देवी जी, सभी लोग की सहमति से महिला विकास सेवा संस्थान की राष्ट्रीय अध्यक्ष मनोनीत होने पर सोनाली वर्मा जी को सभी लोग बधाई देते हैं कि सोनाली वर्मा जी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने से पूरे भारत में एक अच्छा जुड़ाव होगा और भारत में हम लोग का संगठन का विस्तार होगा।
बुलेटिन की आठवीं और अंतिम सुर्खी है, गोपालगंज में अधिवक्ता राजेश पांडे की हुई हत्या के विरोध में बुधवार को व्यवहार न्यायालय के समक्ष अधिवक्ताओं ने युवा अधिवक्ता कल्याण समिति संघर्ष मोर्चा बिहार के संयोजक मनोज यादव के नेतृत्व में प्रदर्शन किया। उन्होंने अपनी बातें रखी और सरकार से अधिवक्ताओं के लिए सुरक्षा विधेयक लाने की बात कही। आज की बुलेटिन में बस इतना ही। आप देख रहे हैं BUXARKHABAR. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।